हेलो बच्चों, I hope आप सब अच्छे होंगे। आज हम सब टुडे ACADEMY पर प्रेजेंट हैं Class 9th Science लेकर बेटा Ch. 8 Motion का बेटा M.C.Q टॉप 25 M.C.Q लेकर बेटा प्रेजेंट हैं। आई क्वेश्चन है, a particles is moving in a circular path of a radius R, the displacement after half a circle would be. तो इसका बेटा करा कि एक पार्टिकल्स है वो एक सर्कुलर पथ में क्या कर रहा है बेटा, मूव कर रहा है। ए, ए आपका सर्कुलर पथ है बेटा, ठीक है, और ये आप सेंटर है बेटा, यहाँ से ये मूव कर रहा है और ये आर है बेटा रेडियस, और ये जो इसका हाफ सर्कल पे जाता है बेटा, हाफ सर्कल ये होता है बेटा डायमीटर पे, और ये इसका सेंटर है बेटा। जब ये हाफ सर्कल पर जा रहा तो उसका डिस्प्लेसमेंट क्या होता है बेटा, यहाँ से चलना शुरू किया, स्टार्ट किया और यहाँ पर ये पहुँच गया बेटा, पॉइंट ए से स्टार्ट किया, पॉइंट बी पर पहुँच गया, ठीक है बेटे, ये हाफ सर्कल हुआ। तो अब ध्यान दीजिए, पूछा डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट क्या होती है बेटा, फिर shortest distance between two point, मतलब कौन सा बेटा, फाइनल पोजीशन और इनिशियल पोजीशन। बेटा इसकी क्या है, ये इनिशियल पोजीशन है, ठीक है बेटे, इनिशियल पोजीशन है इनिशियल, और बेटा ये इसकी क्या है, फाइनल पोजीशन है, ठीक है बेटा, फाइनल पोजीशन है। तो इन दोनों के बीच की जो डिस्टेंस हुई बेटा ना, दिस इज कॉल्ड डिस्प्ले, क्या, डिस्प्लेसमेंट, ठीक है बेटे। तो अब आइए देखिए, आर यहाँ से इतना 1 था और यहाँ से यहाँ आर इतना था, तो बेटा क्या बन गया हमारा, ये डायोमीटर बन गया। तो डी बराबर क्या हो बेटा, टू आर होता है, ठीक है बेटे। तो आइए देखते हैं हमारी क्या उसने डिस्टेंस कवर की, टू आर, ठीक है बेटा। तो आइए देखते हैं अपना ऑप्शन क्या है, ये जीरो वी पाई आर नहीं बेटा, C option two R, option C is a right answer, ठीक है बेटा। आइए बेटा क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 क्या है, the numerical ratio of a displacement to distance for a moving object is, ठीक है, हमारा मूविंग ऑब्जेक्ट है बेटा, और आप डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट में आप ध्यान दीजिए बेटा, अगर डिस्टेंस क्या होगी बेटा, अगर 1 है उसकी, उसकी क्या डिस्टेंस बेटा, डिस्टेंस, डिस्टेंस इज 1 है उसकी बेटा, तो डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट बेटा, डिस्प्लेसमेंट क्या होगा बेटा, या तो 1 के क्या होगा, इक्वल होगा, इक्वल होगा, ठीक है, अथवा इससे क्या होगा बेटा, इससे छोटा होगा, क्या होगा, 1 के इक्वल होगा या उससे क्या होगा, 1 से छोटा होगा, ठीक है बेटे। तो अब जब इसका रेशियो निकालेंगे तो क्या होगा बेटा, इक्वल आर लेस, ठीक है, option C is a right answer होगा, या तो इक्वल होगा या तो उससे लेस होता है, ठीक है बेटा। ना तो डिस्प्लेसमेंट डिस्टेंस से बड़ा हो सकता है ना उससे छोटा हो सकता है, इसलिए क्या होगा बेटा, इक्वल हो सकता है और लेस हो सकता है, ठीक है बेटे। आइए बेटा क्वेश्चन नंबर 3 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 क्या है, क्वेश्चन नंबर 3 है from the given V T graph. देखिए बेटा अपना वी टी ग्राफ दिया गया है, ये जो हमारी ये जो वर्टिकल लाइन है वी टी वेलोसिटी को प्रेजेंट कर रहा है, और बेटा हमारी जो हॉरिजॉन्टल लाइन है बेटा इसे टी टाइम को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। It can be Infer inferred that the object is, यह किस डायग्राम जो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है बेटा। Uniform motion, at rest motion, in uniform motion, moving with uniform acceleration. बेटा ये देखा बेटा, इसमें क्या हुआ बेटा, स्पीड जो उसकी क्या है और इक्वल चल रही है, ठीक है बेटा। डिस्टेंस और उसकी वेलोसिटी जो है बेटा इक्वल चल रही है सेम इंटरवल ऑफ टाइम में, ठीक है बेटा। सेम इंटरवल ऑफ टाइम है उसकी क्या हो, एवरेज स्पीड इक्वल चल रही है, ठीक है, वेलोसिटी इक्वल चल रही है, इसलिए क्या होगा बेटा, एन यूनिफॉर्म मोशन। तो बेटा option is a right answer, an uniform motion, ठीक है बेटे। बेटा देखते हैं question number four. Question number four क्या कहता है, slope of velocity time graph gives. जो हमारा वेलोसिटी टाइम ग्राफ का बेटा वो स्लोप क्या रिप्रेजेंट करता है बेटा, स्लोप जो होता है बेटा वो रिप्रेजेंट करता है। ऑप्शन ए बेटा देखते हैं, A distance, option B displacement, option C acceleration, option D speed. नहीं बेटा, ये जो हमारा जो स्लोप जो होता है ना, स्लोप के एक्सेलरेशन को रिप्रेजेंट करता है, तो option C is right answer. जो स्लोप होगा बेटा वो एक्सेलरेशन को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है बेटे। आइए बेटा क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है, velocity time graph of an object is given below, the object has. देखिए बेटा अपना वेलोसिटी टाइम ग्राफ दिया गया, ये हमारी बेटा ये वर्टिकल लाइन है, ये हमारी हॉरिजॉन्टल लाइन है। हॉरिजॉन्टल लाइन बेटा हमें टाइम रिप्रेजेंट कर रहा है, हमारी वर्टिकल लाइन जो बेटा देखिए वेलोसिटी को रिप्रेजेंट कर रहा है मीटर पर सेकेंड में, ठीक है बेटे। तो जो हमारा ये ऑप्शन है बेटा देखते हैं क्या रिप्रेजेंट करता है इसको, uniform velocity, uniform speed, uniform retardation. देखिए बेटा हमारा जो स्लोप आ रहा है ना डाउन हो रहा है, क्या हो रहा है बेटा, ये स्लोप डाउन हो रहा है। तो जब आप स्लोप डाउन होता है ना बेटा, तो हमारा जो यूनिफॉर्म होता है वो रिटार्डेशन में होता है। जैसे ये देखिए ये हमारा है, लेकिन ये नीचे की तरफ आ रहा है, ठीक है। जब ये डाउन होता है जो स्लोप, तो इसको हम कहते हैं रिटार्डेशन यूनिफॉर्म मोशन। क्या बोलते हैं बेटा, रिटार्डेशन यूनिफॉर्म मोशन। तो आई कौन सा होगा ये, रिटार्डेशन। रिटार्डेशन मतलब जो सर स्पीड कम हो रही बेटा, रिटार्डेशन, ठीक है बेटे, रिटार्डेशन होता है। तो आइए देखते हैं, uniform velocity, uniform speed, uniform retardation, फिर ये यूनिफॉर्म रिटार्डेशन बेटा रेगुलर जो उसका जो है ना स्पीड डाउन हो रही है, क्या हो रही है बेटा, रेगुलर उसकी स्पीड क्या हो रही है बेटा, डाउन हो रही है, तो इसको बोलेंगे uniform retardation. Option C is a right answer. Okay बेटा, आइए बेटा क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है बेटा, क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि which of one of the following graph shows the object to be stationary, ठीक है, एट अ रेस्ट कंडीशन, ठीक है बेटा, स्टेशनरी कंडीशन, ठीक है। तो स्टेशनरी मीन्स द बेटा रेस्ट कंडीशन। तो बेटा आइए देखिए हमारा फर्स्ट ग्राफ ये है, सेकेंड ग्राफ अपना ये है, आप देखिए फर्स्ट ग्राफ जो बेटा आप डिस्टेंस और टाइम का भी हमारा ग्राफ है, पोजीशन और टाइम का ग्राफ है बेटा, और सी हमारा जो है वेलोसिटी और टाइम का ग्राफ है बेटा। स्टेशनरी मतलब रेस्ट कंडीशन में है। तो आइए देखिए बेटा, अगर ये हमारे ऑब्जेक्ट की ये पोजीशन थी बेटा ना, तो केवल इसका देखिए स्पीड, केवल इसका डिस्टेंस नहीं बढ़ रही, केवल इसका टाइम बढ़ रहा, ठीक है, इसका टाइम बढ़ रहा। तो हमारा जो ऑप्शन होगा बेटा ना, वो ऑप्शन हमारा बी राइट होगा। क्या ऑप्शन होगा बेटा? बी, बी राइट होगा। ओके बेटा, ये जो है हमारा स्टेशनरी में रिप्रेजेंट कर रहा है ये ग्राफ, ऑब्जेक्ट को रेस्ट कंडीशन में रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है बेटे। Option B is a right answer. आइए बेटा क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है बेटा? सेवन क्वेश्चन है, the ratio of speed to be magnitude of velocity then the body body is moving one is one direction. कह रहा बेटा जो इस स्पीड का रेशियो होगा बेटा और मैग्नीट्यूड ऑफ वेलोसिटी का जो रेशियो है उसका क्या रेशियो होगा, ठीक है बेटे, उसका क्या रेशियो होगा। तो आइए देखते हैं बेटा, ध्यान दीजिएगा, इनका जो रेशियो होता है बेटा ना, स्पीड का और मैग्नीट्यूड वेलोसिटी का, ठीक है। इस यदि मान लीजिए बेटा अगर स्पीड उसकी वन किलोमीटर पर आवर है, ठीक है बेटे, तो और उसकी वेलोसिटी भी क्या होगी बेटा, वो मीटर पर सेकेंड पर आवर होगी, ठीक है। तो बेटा यार लेस देन वन, बेटा वन से कम नहीं हो सकता, ग्रेटर देन वन, वन से बड़ा भी नहीं हो सकता, इक्वल टू वन, यस बेटा इक्वल टू वन, क्या होगा बेटा, option C is a right answer, equal to one होता है, ठीक है बेटे। आइए बेटा क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एट कहता है बेटा कि which of the following graph is not possible. यहाँ पर बेटी हमारा ग्राफ दिया गया बेटा, देखिए उसमें कौन सा ग्राफ है जो पॉसिबल नहीं हो सकता। आइए बेटा फर्स्ट ए ऑप्शन देखते हैं ग्राफ का, ये, ये बेटा पॉसिबल है, ये पोजीशन और टाइम ग्राफ है बेटा, और बेटा ये वेलोसिटी और टाइम ग्राफ है बेटा। तो ये, ये बेटा देखिए ये, ये ग्राफ पॉसिबल नहीं हो सकता क्योंकि ये बेटा एक सर्कल में है, ठीक है। इस जो ग्राफ है बेटा ये सर्कल में टाइम को और वेलोसिटी को रिप्रेजेंट कर रहा है, और टाइम और वेलोसिटी बेटा ये सर्कल में रिप्रेजेंट नहीं हो सकता है। तो बेटा option B is a right answer, जो ये ग्राफ बेटा जो राइट नहीं है, ये पॉसिबल नहीं हो सकता, ठीक है बेटे। आइए बेटा क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या कहता है, the total path length travel by a body in a given interval of time is called. बेटा क्या करा, टोटो यहाँ देखिए total path length, total path length travel by a body a given interval time is, करा कि एक समय के अंतराल में जितना वो दूरी तय किया गया है बेटा, दूरी डिस्टेंस, उसे क्या कहते हैं, उसको क्या कहते हैं बेटा, डिस्टेंस कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा, डिस्टेंस कहते हैं। तो आइए देखते हैं अपना ऑप्शन क्या है, जो, जो बेटा अपने लेंथ की दूरी को तय करता है उसे क्या कहते हैं बेटा, डिस्टेंस कहते हैं। क्या कहते हैं, डिस्टेंस कहते हैं, ठीक है बेटे, डिस्टेंस। तो आइए देखते हैं बेटा इसे क्या कहते हैं, डिस्टेंस कहते हैं। तो option A distance, yes option A is a right answer, ठीक है बेटे।
आइए बेटा क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन क्या है? The direction of acceleration is same as direction of. बेटा जो हमारा क्वेश्चन नंबर टेन है, कह रहा है कि एक्सेलरेशन का जो डायरेक्शन होगा बेटा ना उस केस के जैसा होगा, एज अ सेम होगा। तो आइए बेटा देखते हैं डिस्प्लेसमेंट, चेंज ऑफ, यस बेटा ये आप चेंज ऑफ वेलोसिटी होगा। क्या होगा बेटा? Change of velocity. Option is a B, option is a right answer. ठीक है बेटा। बेटा क्वेश्चन नंबर इलेवन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या है? क्वेश्चन नंबर इलेवन जो बेटा, a physical quantity which has both magnitude and direction is called. बेटा हमारी जो फिजिकल क्वांटिटी होती है ना बेटा, वो टू होती है। एक होती है स्केलर क्वांटिटी, स्केलर क्वांटिटी, दूसरी होता है वेक्टर क्वांटिटी बेटा, वेक्टर क्वांटिटी। ठीक है बेटे। तो अब इसमें जो हमारी स्केलर क्वांटिटी होती है बेटा, वो इसमें केवल ओनली मैग्नीट्यूड होता है बेटा, ओनली मैग्नीट्यूड होता है। ठीक है बेटे। और वेक्टर क्वांटिटी में बोथ क्या होता है बेटा, बोथ मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन। ठीक है बेटे। तो आइए देखते हैं क्या करा है। A physical quantity which has both magnitude and direction, तो बेटा वो कौन सी होगी हमारी, वो वेक्टर क्वांटिटी होगी। तो आइए देखते हैं, ऑप्शन ए स्केलर, स्केलर क्वांटिटी नहीं होगी बेटा, option B is a vector quantity, option B is a right answer. Okay बेटा। आइए बेटा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या है? Who gave the equation of motion for the first time. जो हमारा इक्वेशन ऑफ मोशन जो था ना बेटा, फर्स्ट टाइम कौन दिया था बेटा? उसे इसाक न्यूटन ने दिया था। कौन दिया था बेटा? इसाक न्यूटन ने दिया था बेटा। ठीक है बेटे। आइए ऑप्शन देखते हैं। बर्न, बर्नहार्ड नोबेल नहीं बेटा, yes option B is a right answer, Isaac Newton ने दिया था बेटा फर्स्ट एक बार क्वेश्चन को। ठीक है। आइए बेटा क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या है? The displacement of object in unit time is called. ठीक है, जो हमारा डिस्प्लेसमेंट का यूनिट टाइम होता है बेटा वो क्या होता है, इसके सेम टाइम होता है वो वेलोसिटी के बराबर होता है। Option B is a right answer. ठीक है बेटे। आइए बेटा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या है? The rate of change of velocity per second is known as. बेटा जो rate of change of velocity है ना पर सेकेंड, उसको जो चेंज होता है वो क्या होता है बेटा? वो एक्सेलरेशन होता है। ठीक, क्या होता है बेटा? एक्सेलरेशन होता है। Change of velocity per second, change of velocity बेटा पर सेकेंड किसे कहते हैं? Metre per second, metre per second होता है बेटा। तो किसका होता है? एक्सेलरेशन का होता है, एक्सेलरेशन का होता है मीटर पर सेकेंड। ठीक है बेटे। तो हमारा क्या होगा? Option A right answer, acceleration. ठीक है बेटे। बेटा फिफ्टीन क्वेश्चन देखते हैं। फिफ्टीन क्वेश्चन क्या कहता है? What is the unit of acceleration.
बेटा एक्सेलरेशन की यूनिट क्या होती है देखते हैं, और उसकी यूनिट होती है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। क्या होती है बेटा? मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो आइए देखते हैं ऑप्शन बेटा, मीटर पर सेकेंड नहीं बेटा, option B metre per second, yes option B is the right answer, metre per second square. आइए बेटा क्वेश्चन नंबर 16 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 क्या है? If if you throw a ball upside direction then the value of G, G means gravitational force बेटा, जी क्या होता है? जी इक्वल टू क्या है? ग्रेविटेशनल फोर्स है, ग्रेविटेशनल फोर्स है बेटा, ठीक है। तो जी हमारा क्या होता है, क्या किसके बराबर होगा? जब बेटा हम बॉल को ऊपर की तरफ थ्रो, थ्रो कर रहे हैं तो हमारी जो ग्रेविटेशनल फोर्स होगी ना बेटा, उन बिलो लगेगी, तो हमेशा वो जी बेटा क्या होता है हमारा पॉजिटिव होगा। तो आइए देखते हैं बेटा, जी पॉजिटिव होगा तो आइए ऑप्शन ए पॉजिटिव, यस बेटा option A is a right answer, positive होगी हमारी जी ग्रेविटेशनल फोर्स, ठीक है बेटे। आइए बेटा क्वेश्चन नंबर 17 देखते हैं। क्वेश्चन 17 क्या कहता है बेटा? Question what is the average velocity of a car that move 60 kilometre in 3 hour. तो बेटा अगर एवरेज वेलोसिटी निकालेंगे तो उसका फॉर्मूला जो होता है बेटा v is equal to S by T होता है बेटा, ठीक है। तो आइए जब इसको हम निकालेंगे, टोटल हमारा एस कितना है बेटा 60 किलोमीटर है, 60 बाई टी बेटा कितना है 3 आवर है, ठीक है, बाई थ्री, थ्री से डिवाइड कर देंगे मतलब थ्री टू जो सिक्स ट्वेंटी, कितना आ गया बेटा 20 किलोमीटर पर आवर। तो आइए बेटा देखते हैं अपना ऑप्शन कौन सा राइट है बेटा। ऑप्शन अपना राइट देखिए बेटा, option A 60 kilometre per hour, option B 20 kilometre per hour, ठीक है बेटे। Option B is right answer, 20 kilometre per hour, जो कि हमने यहाँ पे फाइंड कर लिया 20 किलोमीटर पर आवर, ठीक है बेटे। आइए बेटा क्वेश्चन नंबर 18 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 क्या कहता है कि speed of 90 kilometre per hour when express in a metre per second. बेटा 90 किलोमीटर को हमें मीटर पर सेकेंड में करना है, तो किसको बेटा 90 किलोमीटर पर आवर, ठीक है बेटा। तो पहले किलोमीटर किसमें चेंज करना बेटा, मीटर पर सेकेंड में। तो पहले हम डिस्टेंस को क्या करेंगे बेटा, पहले देखिए हमारा किलोमीटर क्या होता है, एक किलोमीटर 1000 मीटर होता है बेटा, ठीक है। और हमारा 1 आवर में कितना होता है बेटा, 3600 सेकेंड्स होते हैं, ठीक है बेटा। इसी को हम डिवाइड कर लेते हैं बेटा, जीरो जीरो से कट गया, जीरो जीरो से कट गया, टू फाइव ज़ा टेन, टू एटीन ज़ा थर्टी सिक्स, ठीक है बेटा। तो फाइव बाई एटीन बेटा ये हमारा फार्मूला होता है बेटा, निकाल के बता दिया। अगर हमें किलोमीटर को मीटर पर सेकंड में मल्टी चेंज करना हो बेटा तो हम क्या करेंगे, फाइव बाई एटीन से हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है बेटे। तो आइए देखते हैं करके। तो 90 किलोमीटर को चेंज करना था, 90 इंटू फाइव बाई एटीन, ठीक है बेटे, कर देंगे तो किसमें आ जाएगा हमारा, मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है बेटे, मीटर पर सेकेंड में, ठीक है। आइए देखते हैं, एट्टीन फाइव ज़ा नाइन्टी होता है बेटा, तो फाइव इंटू फाइव क्या होगा बेटा? 25 मीटर पर सेकेंड। कितना है बेटा? 25 मीटर पर सेकेंड। आइए ऑप्शन देखते हैं बेटा। ऑप्शन पहला है बेटा हमारा 2.5 मीटर, नहीं होगा बेटा। ऑप्शन बी 9000 मीटर पर सेकेंड, नहीं होगा बेटा। ऑप्शन सी 25 250 मीटर पर सेकेंड, नहीं होगा बेटा। आइए डी ऑप्शन देखते हैं। Option D 25 metre per second right answer है, ठीक है, ठीक है बेटे, option D is a 25 right answer. Okay बेटा, आइए बेटा क्वेश्चन नंबर 19 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 क्या कह बेटा कि 1 kilometre hour how many metre per second. तो बेटा आइए देखते हैं कि 1 किलोमीटर आवर को हमें चेंज किसमें करना बेटा, मीटर पर सेकेंड में, ठीक है बेटे। तो आइए देखते हैं 1 किलोमीटर इक्वल टू कितना बेटा, 1000 मीटर, ठीक है बेटा। और 1 आवर इक्वल टू किसमें चेंज करना बेटा, सेकेंड में चेंज करना है। तो 1 आवर इक्वल टू 60 मिनट, ठीक है बेटे। तो 60 मिनट इक्वल टू कितना होगा, सेकेंड, 60 इंटू 60 सेकेंड, क्योंकि बेटा 1 मिनट इक्वल टू 60 सेकेंड होता है, ठीक है बेटे। तो कितना हो गया, 3600 सेकेंड्स, ठीक है बेटे। तो आइए फिर इसको हम मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट कर लेते हैं। तुम्हारा मीटर कितना बेटा, 1000, 1 किलोमीटर में, और सेकेंड कितना हुआ 3600, तो 0 0 से बेटा कट गया, ठीक है। टू फाइव ज़ा टेन, टू एटीन जी ज़ा सिक्सटीन, कितना है बेटा फाइव बाई एटीन। तो आइए देखते हैं बेटा अपना आंसर क्या राइट हुआ, ठीक है। तो ऑप्शन ए थ्री अपॉन फिफ्टी नहीं बेटा, option A eighteen by fifteen नहीं बेटा, एटीन बाई फाइव नहीं बेटा, क्योंकि फाइव अपॉन एटीन आया अपना answer. C option five fifty by three नहीं बेटा। ऑप्शन डी देखिए बेटा, ऑप्शन डी हमारा five by eighteen, yes right answer है फाइव बाई एटीन, क्योंकि बेटा हमने यहाँ फाइंड कर लिया एक किलोमीटर को जो हम लिखते हो five point eighteen metre per second होता है, ठीक है बेटे। Option D is a right answer. Question number 20 देखते हैं कि racing car has a uniform acceleration of 6 metre per second square in 10 seconds, what will be cover. तो उसने डिस्टेंस कितना कवर किया बेटा, ये देखते हैं। हमारी कार है, यहाँ से कार स्टार्ट होती है, ठीक है बेटे, और यहाँ पर ये फाइनल वेलोसिटी इसकी बेटा चलती रहती है, फाइनल वेलोसिटी भी इसकी पता नहीं है बेटा, तो लेकिन इसका टी पता है बेटा, इनिशियल वेलोसिटी 0 है बेटा, और टी इसका कितना है बेटा 10 सेकेंड्स है टाइम बेटे, 10 सेकेंड्स है। और बेटा इसका एक्सेलरेशन दिया गया है, एक्सेलरेशन क्या है बेटा 6 metre per second square, 6 metre per second square बेटा। तो ये हमें दिया गया बेटा, हमें फाइंड क्या करना है, एस क्या करना है बेटा, डिस्टेंस, हमें एस फाइंड करना। आइए बेटा देखते हैं हमारा लॉ, लॉ ऑफ मोशन 3 होते हैं बेटा, कौन कौन से, v बराबर u प्लस क्या होता है बेटा ए टी, दूसरा होता है बेटा यस बराबर U T plus half A T square, क्या होता है बेटा हाफ ए टी स्क्वायर। तीसरा होता है बेटा हमारा V square minus U square बराबर टू ए एस होता है। ठीक है बेटे, अब देखिए इसमें से हमें तीनों फार्मूले में से लॉ ऑफ इक्वेशन से देखिए हमारा कौन सा यूज करें कि हमें एस इसमें से निकल आए। देखिए बेटा हमें यू दिया गया, टी दिया गया, ए दिया गया, एस दिया गया। देखिए बेटा इसमें हमें वी है, यू है, ए टी बट एस नहीं है, तो इसका हम यूज यहाँ पर नहीं करेंगे। यहाँ देखिए बेटा एस भी है, यू भी है, ए भी है और टी भी है, ए बेटे। ठीक है, तो आइए देखते हैं हम एस नंबर टू फार्मूले से इसको हम सॉल्व करते हैं। ठीक है बेटा, तो यस हमें निकालना है, यस बराबर यू कितना, क्या होता है फार्मूला, यस बराबर U T plus half A T square. ठीक है बेटे, तो यस बराबर यू कितना बेटा हमारा जीरो है, टी कितना बेटा हमारा टेन सेकेंड्स है, प्लस हाफ ए बेटा एक्सेलरेशन कितना बेटा हमारा सिक्स मीटर पर सेकेंड है इंटू सिक्स। ठीक है बेटे, टी कितना बेटा टेन का होल स्क्वायर। ठीक है बेटे, तो आइए इसको सॉल्व करते हैं। टेन जीरो जीरो हो जाएगा बेटे। अब इसको देखिए वन टू इंटू सिक्स है तो टू थ्री जा सिक्स कट जाएगा बेटा, थ्री इंटू टेन की टू पावर है बेटा, क्या हो जाएगा टेन इंटू टेन। ठीक है बेटे, आइए नेक्स्ट स्टेप देखते हैं, थ्री इंटू टेन टेन जा हंड्रेड। ठीक है बेटा, कितना है बेटा टेन हंड्रेड थ्री जा थ्री हंड्रेड मीटर। ठीक है बेटा, कितना आया उसने डिस्टेंस कितना कवर की बेटा, थ्री हंड्रेड मीटर कवर की बेटा, ये हमने निकाल लिया यहाँ पर। देखिए बेटा थ्री हंड्रेड यहाँ पर डिस्टेंस मीटर उसने कवर की। आइए बेटा देखते हैं अपना कौन सा ऑप्शन राइट है। अपना ऑप्शन देखते हैं बेटा, ऑप्शन ये बेटा थ्री हंड्रेड, यस ऑप्शन ये three hundred metre is a right answer. ठीक है बेटे, ओके बेटा। आइए बेटा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन देखते हैं। ट्वेंटी वन क्या कहता है, if a velocity of body is reducing it's said to have. बेटा अगर हमारे वेलोसिटी उसकी रिड्यूस हो रही है ना तो उसे हम क्या कहेंगे, एक बेटा निगेटिव एक्सेलरेशन, यस बेटा इसको हम निगेटिव एक्सेलरेशन कहेंगे। और बेटा रिटार्डेशन, जब उसकी वो स्पीड घटती है ना बेटा, एक्सेलरेशन घटता है तो उसे कहते हैं रिटार्डेशन कहते हैं, रिटार्डेशन। और जब एक्सेलरेशन घटता है बेटा तो उसे निगेटिव एक्सेलरेशन भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटा, निगेटिव एक्सेलरेशन। ठीक है बेटे, तो ये दोनों चीज बोलते हैं। तो आइए बेटा देखते हैं अपना ऑप्शन देखते हैं बेटा, निगेटिव एक्सेलरेशन यस राइट है बेटा, वी रिटार्डेशन यस बेटा राइट है, सी प्लस एक्सेलरेशन बेटा ये फॉल्स है बेटा, डी मतलब ए और बी अपना दोनों राइट है बेटा, तो option D is a right option, both A and B. ठीक है बेटे, तो option D is a right answer. Okay बेटा, आइए बेटा क्वेश्चन नंबर 22 देखते हैं। 22 क्या कहता है, which of the following can sometime be zero for a moving body. अगर कोई भी उसकी बॉडी मूवमेंट हो रही तो कौन बेटा उसका जीरो होगा, कभी कभी हो सकता है, ठीक है बेटा। अब ए है एवरेज वेलोसिटी, बी है बेटा डिस्टेंस ट्रेवल, सी है वो थर्ड है बेटा एवरेज स्पीड, फोर्थ बेटा डिस्प्लेसमेंट। आइए देखते हैं बेटा ऑप्शन दिया गया ओनली वन एवरेज वेलोसिटी, नहीं बेटा गलत है। B first and second average distance, ये भी बेटा गलत है, ठीक है बेटा। C, C first and fourth, first बेटा क्या है एवरेज वेलोसिटी और फोर्थ बेटा क्या है डिस्प्लेसमेंट। यस बेटा फोर्थ और एवरेज वेलोसिटी और डिस्प्लेसमेंट ही जो है कभी-कभी जीरो हो सकता है। तो आइए बेटा ऑप्शन सी जो है right answer, first and fourth. Okay बेटा। आइए बेटा क्वेश्चन नंबर 23 देखते हैं। 23 क्या कहता है बेटा, 23 क्वेश्चन है कि freely falling body is said to be moving with, जो हमारी बॉडी जो आप ऊपर से फ्री घूम रही बेटा उस पर जो है कोई फोर्स अप्लाई नहीं हो रहा है, तो कांस्टेंट नॉन जीरो एक्सेलरेशन, ठीक है बेटा। यस, ये कांस्टेंट फोर्स में है नॉन जीरो एक्सेलरेशन, इस पर कोई भी एक्सेलरेशन कार्य नहीं कर रहा, कोई फोर्स कार्य नहीं कर रहा, इसलिए option A is a right answer, ठीक है बेटे। क्वेश्चन नंबर 24 देखते हैं। 24 क्या है कि an object travel 20 metre in 5 second and other 40 metre in 5 second, what is the average speed. बेटा एवरेज स्पीड निकालने के लिए क्या होता है फार्मूला हमारा, एवरेज स्पीड निकालने के लिए बेटा v equal to total distance S by total time होता है, ठीक है बेटा। तो यहाँ टोटल डिस्टेंस क्या है बेटा 20 मीटर और दूसरी डिस्टेंस बेटा क्या है 40 मीटर है, ठीक है, प्लस 40 मीटर इक्वल टू कितना हुआ बेटा 60 मीटर हो गया, ठीक है बेटे। और टोटल टाइम क्या है बेटा 5 सेकेंड और 5 सेकेंड, टोटल टाइम क्या है बेटा 5 सेकेंड प्लस 5 सेकेंड, ठीक है बेटे, इक्वल टू 10 सेकेंड्स हुआ, ठीक है बेटा, 10 सेकेंड्स। तो आइए इसमें हम बेटा पुट कर देते हैं 60 बाई 10, ठीक है बेटे, कितना हो जाएगा टेन सिक्स जा सिक्सटी, सिक्स मीटर पर सेकेंड। क्या हुई बेटा उसकी average speed 6 metre पर सेकेंड। आइए ऑप्शन देखते हैं बेटा, first option 6 metre per second, yes बेटा first option is a right answer, 6 metre per second, ठीक है बेटे। आइए बेटा क्वेश्चन नंबर लास्ट 25 देखते हैं। Acceleration is a vector quantity which indicates that its value. बेटा हमारी जो एक्सेलरेशन क्या है वो वेक्टर क्वांटिटी है, वो किस which indicates that is value, इसको क्या इंडिकेट करती है जो वेक्टर क्वांटिटी है वैल्यू को, कैन बी पॉजिटिव, नेगेटिव और जीरो, Is always positive, is always negative, is zero. तो बेटा जो हमारी वेक्टर क्वांटिटी होती है ना बेटा, वो क्या होती है, एक्सेलरेशन जो होती है बेटा वेक्टर क्वांटिटी की, acceleration is a vector quantity, वो पॉजिटिव भी हो सकती है बेटा, निगेटिव भी हो सकती है और बेटा वो जीरो भी हो सकती है, ठीक है। तो option A is a right answer. Okay बेटा, आई होप बेटा आप सबको क्वेश्चन क्लियर हुआ होगा। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने दोस्तों को शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। सभी को धन्यवाद।